Hello everyone, welcome to my channel that is study in depth. Dear student, इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Measurement के बारे में, ठीक है। हम सारा कुछ बताएंगे इस वीडियो में, वीडियो के साथ बने रहिए और आपको आज Measurement पूरा क्लियर होने वाला है, बस ध्यान से सुनोगे क्लियर हो जाएगा। Chapter 10 है, class 3 का वीडियो है। तो चलिए वीडियो को देखते हैं। देखिए यहाँ एक पिक्चर दिया गया, इसको बस हम ऐसे ही जनरली बता दे रहे हैं। यहाँ पे देखिए अली 7 बजे घर से निकलता है और स्कूल कितने बजे पहुँचता है, 8 बजे। तो कितना घंटा लगा उसको जाने में, 1 आवर लगे, ठीक है। कितना लगा, 1 आवर। तो ये मेज़र कर रहे हैं हम लोग टाइम को ना। अब चलिए हम लोग चैप्टर पे आते हैं। पहले हम लोग समझेंगे Measurement एक्चुअल में होता क्या है, ठीक है। Measurement कहने का मतलब किसी चीज़ को मेज़र करना, तौलना, नापना, ठीक है। किसी का कैपेसिटी नापना, किसी का हाइट नापना, किसी का वेट नापना, आपका कितना, आप जैसे कि स्टूडेंट हो ना, आपका कितना हाइट है, कितना लंबे हो आप, आप कितना केजी के हो, ये सब होता है ना। हम तो टाइम को नापते हैं डे टू डे लाइफ में कि कितना टाइम हो रहा है, तो यही सब Measurement, यही है मेज़र, ठीक है। इसी को हम लोग मेज़र करते हैं। The method by which we find out the size और amount of something is called the measurement. देखो वही बोल रहा है कि वो मेथड जिसके थ्रू हम किसी चीज़ का साइज़, किसी चीज़ का अमाउंट, ठीक है, कोई भी चीज़ का अमाउंट हमको पता चल जाता है कितना है क्या है, वही चीज़ हमारा Measurement होता है। Got it. We keep the track at the time with the with the help of clock. हम लोग क्या करते हैं कि टाइम को कैसे हम लोग, अ, ट्रैक हम लोग अपने हिसाब से बैठाते हैं कि इतना बजे ये करना है, उतना बजे वो करना है, तो टाइम के हिसाब से हम लोग चलते हैं ना, क्लॉक को देखते हुए। हम अपने day, day to day life में क्या करते हैं, हम लोग अलग-अलग तरह का चीज़ को मेज़र करते हैं, करते हैं ना। एक जैसा चीज़, आप लोग मार्केट जाते हो, मार्केट जाते हो सब्जी खरीदते हो, वहाँ अलग ढंग का मेज़र किए हो, टाइम देखकर स्कूल जाते हो, ठीक है, अपना वेट नापते हो, अपना, आ, वेट हो गया, अपना हाइट नापते हो, तो बहुत सारा चीज़ होता है। कपड़ा खरीदने जाते हो, कपड़ा में आप लोग लेंथ नापते हो, कितना लेंथ है। एक प्लेस से दूसरे जगह जाते हो तो उसको पता चलता है कि यहाँ से इतना कितना दूरी है, अपने स्कूल से अपना घर का दूरी, ओके। तो ये सब हम डे टू डे लाइफ में चलते रहता है। कोई भी ऑब्जेक्ट कितना भारी है, ऑब्जेक्ट मतलब किसी चीज़ को बोल सकते हैं। आप जिसमें मोबाइल में पढ़ रहे हो ना, ये भी एक तरह का ऑब्जेक्ट है, आप भी ऑब्जेक्ट हो, फिजिक्स के लैंग्वेज में, ये साइंस के लैंग्वेज में हम लोग कह सकते हैं, ठीक है। ऑब्जेक्ट यहाँ एक कॉमन वर्ड लिया गया है ताकि अब मान लीजिए लो आप मोबाइल है, टेबल है, चेयर है, डेस्क है, तो सबका अलग-अलग नाम देने से अच्छा है कि एक कॉमन नाम दे दिया ताकि इससे सारा कुछ पता चल जा रहा है, ठीक है। लिविंग नॉन लिविंग थिंग्स दोनों आ जाता है। The amount of an object, कोई भी ऑब्जेक्ट का अमाउंट पता चलता है, कोई भी ऑब्जेक्ट कितना लंबा है, कोई भी ऑब्जेक्ट कितना छोट शॉर्ट है, ये सब चीज़ हम लोग देखते हैं एग्जाम, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारा क्या बोल रहा है कि हम लोग को हमेशा हर एक मंथ में अपना बॉडी का जो लेंथ है, लंबाई है, उसको भी मेज़र करना चाहिए ताकि इससे हमको पता चले कि हमारा बॉडी कितना बढ़ रहा है हर एक मंथ, ठीक है। हम लोग को ये भी पता चलता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट के, अ, कोई कितना दूर है, कितना पास है, उसको भी हम लोग मेज़र करते हैं, मतलब डिस्टेंस उसका मेज़र करते हैं। जैसे एक ऑब्जेक्ट यहाँ रखा हो, एक ऑब्जेक्ट यहाँ रखा, इसके दोनों का बीच का दूरी कितना है, तो ये हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट हम लोग क्या है, पुराने ज़माने के जो लोग होते थे ना, टाइम को कैसे देखते थे, जो मून का मूवमेंट और अदर हेवनली बॉडी जैसे प्लानट वगैरह जो मूव करते हैं सन के चारों ओर, सन अपने पोजीशन पे रहता है, सन के चारों ओर मूव करता है, अर्थ भी सन के चारों ओर मूव करता है। तो यही मूवमेंट के कारण होता था ना कि सन निकल रहा है, दो अगर सन पूरा ओवर दी हेड है दोपहर के टाइम में, हम लोग बोलते हैं ना बारह बज रहा है, यानी कि बारह बजे, बारह से एक बजे के बीच में सन जो रहता है एकदम ऊपर रहता है, उस टाइम का धूप ज़्यादा रहता है। तो लोग ऐसा मानते थे कि इस टाइम इतना टाइम हो रहा है, दोपहर हो रहा है, तो ऐसे लोग टाइमिंग को करते थे, क्योंकि उस टाइम उनके पास घड़ी वगैरह नहीं था। पुराने ज़माने में घड़ी वगैरह नहीं था, घड़ी तो धीरे धीरे डेवलप हुआ है ना। To measure the length of the different things they use. अब देखो लेंथ को नापने के लिए, लंबाई को नापने के लिए, टाइम को नापने के लिए तो हम लोग देख लिए सन का यूज़ करते थे उन लोग, ठीक है, उसके हिसाब से धूप कितना है, कहाँ पे सन है, कैसे है, तो उसके हिसाब से उन लोग टाइम को मेज़र करते थे। लेकिन लेंथ, लंबाई को नापने के लिए लोग क्या यूज़ करते थे, अपना हाथ का यूज़ करते थे, अपना हाथ का, पैर का, फुट स्पैन, हैंड स्पैन, मतलब कि आपका जो ये दिखा रहा है आपका यहाँ पे, इसको हैंड स्पेन, बित्ता जो बोलते हैं ना कि एक बित्ता दो बित्ता, इस तरह से इसको हैंड स्पेन। अभी भी आप लोग नापते हो, करते हो ना, पैर का फुट स्पेन से जब हम लोग क्रिकेट खेलते हैं तो क्रिकेट खेलते टाइम हम लोग यहाँ से यहाँ तक नापते हैं ना कि फील्डर जो रहता है बीच में, तो यहाँ से यहाँ तक कितना दूरी रखना है, तो हम लोग पैर के हिसाब से करते हैं, तो हमारा फुट स्पैन हो गया। क्यूबिट किसको बोलते हैं, आपका हाथ यहाँ से लेकर यहाँ तक का हाथ को क्यूबिट बोलते हैं, ऐसे नापते हैं ना, तो इसी चीज़ को यूज़ करते थे लोग लेंथ को नापने के लिए। लेकिन ये हमारा बॉडी पार्ट्स जो हम लोग करते थे हर एक लोग का अलग-अलग होता था। जैसे कि आपका, आप एक बित्ता करते हो, मेरा, मेरा आपका में अंतर है ना, मेरा हाथ बड़ा है, आपका हाथ छोटा है, तो आपका मेज़र करोगे तो मेरे से कम हो जाएगा, ठीक है, मेरा ज़्यादा हो सकता है, आपका ज़्यादा, जैसे कि मैं आपका ट्वेल्व हैंड स्पेन हो रहा है तो मेरा पाँच में ही कंप्लीट हो जाएगा, हो जाएगा ना, क्योंकि मेरा बड़ा है हाथ इसलिए, तो सबका डिफ़र हो जाएगा, अलग हो जाएगा। तो ये कन्वीनियंस नहीं था, ये अच्छा चीज़ नहीं था कि लोग पहले नहीं था तो ऐसा कर लेते थे। लेकिन यूनिट ऑफ Measurement क्या है, अब Measurement का यूनिट क्या होता है, ये इम्पोर्टेंट होता है कि हम लोग को एक्यूरेट नापने के लिए कोई भी चीज़ को एक्यूरेट होना चाहिए। एक्यूरेट मतलब कि बिल्कुल सही, ठीक है, गलत नहीं होना चाहिए। अगर पाँच सेंटीमीटर है तो हम नापे पाँच सेंटीमीटर तो आप भी नापोगे तो उतना ही सेंटीमीटर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप नाप रहे हो छः तो हम नापेंगे तो चार हो जाएगा, तो ये गलत हो जाएगा, ये एक्यूरेट नहीं है। तो एक्यूरेट हमको किस चीज़ से मिलता है, Therefore to ensure that something is measured accurately we use unit. देखो कोई भी चीज़ को अगर हम एकदम एक्यूरेटली नापते हैं तो उसके लिए हमको क्या यूज़ करते हैं, यूनिट यूज़ करते हैं, ठीक है। यूनिट, यूनिट क्या होता है अभी जस्ट बताएंगे। यूनिट एक फिक्स्ड क्वांटिटी होता है, ठीक ना, फिक्स्ड क्वांटिटी होता है जो कि स्टैंडर्ड फॉर मेजरिंग थिंग। कोई भी चीज़ को स्टैंडर्ड तौर पे हम लोग नापते हैं ना कोई भी चीज़ को, तो उसी के लिए हम लोग यूनिट यूज़ करते हैं। अब यूनिट क्या है, देखो किलोग्राम हो गया हमारा, ठीक है, ग्राम हो गया, ओके, लीटर हो गया, ठीक ना, लीटर हो गया, मीटर हो गया, ओके, किलोमीटर हो गया, ये सब सब यूनिट है, ठीक है। किलोग्राम हम लोग कोई भी चीज़ को तौलने के लिए करते हैं, कोई भी चीज़ का वेट करने के लिए करते हैं। लीटर कोई भी चीज़ का कैपेसिटी जानने के लिए कि इस जग का कैपेसिटी, इस बाल्टीन का कैपेसिटी कितना है, कितना इसमें पानी आ सकता है। मीटर हम लोग क्यों यूज़ करते हैं, एक जगह से दूसरे जगह के लिए। किलोमीटर भी हम लोग को डिस्टेंस नापने के लिए। तो यही सब यूनिट हो गया, ठीक है। ये सब फिक्स क्वांटिटी है आपका, अगर इससे आप करते हो तो आपका गलत नहीं होगा। अब टाइम को मेज़र करना है, measuring time. This time is the measurement of interval between two event. देखो टाइम को मेज़र करते हैं दो इवेंट के बीच का इंटरवल होता है, ठीक है। जैसे कि हम लोग टाइम को जब मेज़र करते हैं तो किस चीज़ में मेज़र करते हैं, घंटा में, आवर्स में, मिनट्स में भी मेज़र करते हैं और सेकेंड में भी। तो ये सब तीनों क्या हुआ, यूनिट हुआ। किसका, टाइम का यूनिट हुआ। ओके, टाइम का यूनिट कौन है, आवर्स है, मिनट्स है, सेकेंड है। और वेट का यूनिट क्या हो, किसी भी चीज़ को हम लोग तौलते हैं तो उसका यूनिट क्या हुआ हमारा, किलोग्राम हुआ, ग्राम हुआ, मिलीग्राम हुआ। किलोग्राम बड़ा चीज़ को नापने के लिए, बड़ा बड़ा चीज़ को तौलने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। फिर छोटा चीज़ है, मतलब कोई कम हैवी है तो ग्राम से हम लोग काम चला लेते हैं। ओके डियर, तो अलग-अलग हिसाब से हम लोग यूनिट लेते हैं। जैसा आपको एक के जी सब्जी लेना है तो किलोग्राम का यूज़ करोगे, आपको आधा के जी सब्जी लेना है तो उस टाइम ग्राम का यूज़ करोगे। ओके डियर, आई होप कि समझ में आ रहा होगा। Nowadays we measure time with the help of the pendulum clock. अभी के दिन में हम लोग इस तरह से इसको पेंडुलम क्लॉक बोलते हैं, जिसके नीचे में लगा हुआ रहता है। ओके, तो पेंडुलम क्लॉक से हम लोग टाइम को नापते हैं, ओके ना। क्वार्ट्ज क्लॉक से, डिजिटल क्लॉक से, ठीक है। ये हमारा क्वार्ट्ज क्लॉक है जो कि आप अपने घर में भी लगाते हैं, ये भी घर में भी, ये डिजिटल क्लॉक है, ठीक ना, जिसमें टाइम नंबर दिखाते रहता है। नेक्स्ट हमारा देखिए यहाँ पे क्या है, in the activity given let's go to the section, we have to try to find out the time taken by Ali to reach school. देखो यहाँ पे यही दिया गया था ऊपर में, जो हम लोग स्टार्टिंग में आपको बताए थे कि अली अपने स्कूल से, अपने घर से सात बजे निकलता है, स्कूल जाता है तो आठ बजे, तो कितना घंटा लगा, तो एक घंटा लगा सिंपली। ठीक है, बात अब समझ में आ गई होगी आपको। अब नेक्स्ट चलते हैं, we have already learn in the previous class, हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं पीछे वाले class में। सिक्सटी सेकेंड, ठीक है, साठ सेकेंड होता है, इसको हम लोग छोटा एस से डिनोट करते हैं, यानी कि एक मिनट, साठ सेकेंड इक्वल टू एक मिनट, ठीक ना। अब sixty minute equal to one hour होगा, या तो one hour equal to sixty minute भी बोल सकते हो, या sixty minute equal to one hour. अब चौबीस घंटा में एक दिन होता है, मतलब कि चौबीस घंटा पूरा हुआ यानी कि आपका एक दिन कंप्लीट हुआ, ठीक ना। साठ मिनट पूरा हुआ यानी कि एक घंटा कंप्लीट हुआ, साठ सेकेंड पूरा हुआ यानी कि एक मिनट कंप्लीट हुआ, ठीक है।
तो देखो we can measure longer period time in a days month year. अब हम लोग लॉन्गर पीरियड को टाइम से मेज़र डेज में, मंथ में, ईयर्स में ऐसे करते हैं ना। अब देखो मेजरिंग लेंथ विथ हाइट। अब देखो लेंथ लंबाई का, चौड़ाई को और ऊंचाई को कैसे नापते हैं। यहाँ पे we measure the length of an object to how long it is. हम लोग कोई भी ऑब्जेक्ट का लेंथ नापते हैं कि वो ऑब्जेक्ट कितना लंबा है, कोई भी ऑब्जेक्ट कितना चौड़ा है, ठीक है, मतलब कि वाइड, कोई भी ऑब्जेक्ट कितना चौड़ा है और कोई भी ऑब्जेक्ट का हाइट कितना है, कितना टॉल है, कितना लंबा है, ये सब चीज़ हम लोग नापते हैं ना। To measure all this we need to find out the distance between two points और end point of an object. ये सब चीज़ को हम लोग मेज़र करने के लिए हम लोग को क्या ज़रूरत पड़ती है, दो पॉइंट की ज़रूरत पड़ती है। जैसे कि एक पॉइंट यहाँ, एक पॉइंट यहाँ, तो दो पॉइंट रहेगा तभी तो आप मेज़र कर पाओगे, ठीक है। यहाँ से यहाँ कितना है, यहाँ से यहाँ कितना है, दो पॉइंट के बीच ही हम लोग मेज़र करते हैं, नापते हैं। We also measure the distance, know how far and near object. हम लोग ये भी मेज़र करते हैं कि कोई भी ऑब्जेक्ट कितना नज़दीक है, कोई भी ऑब्जेक्ट कितना दूर है, ठीक है। एक सिंपलर रूलर होता है हमारा, ठीक है, रूलर, रूलर जो आपने, आप अपने स्केल को भी बोल सकते हो, उसके थ्रू आप कोई भी चीज़ को इस तरह से लंबाई चौड़ाई उसका नाप सकते हो, ठीक ना। जैसे कि लेंथ हो गया, विथ हो गया, हाइट हो गया, ठीक है। थिंग्स सच एज पेंसिल और बुक, ये जैसे कि पेंसिल हो गया और बुक हो गया। The unit is used are millimetre, centimetre, inches. और यहाँ पे हम लोग कौन सा यूनिट यूज़ करेंगे इसको नापने के लिए, मिलीमीटर का यूज़ करेंगे, सेंटीमीटर का यूज़ करेंगे, इंचेस का यूज़ करेंगे। अब यहाँ पे इंच आप लोग बोलते हो ना, तो देखो पेंसिल हो गया, पेंसिल आपका छोटा चीज़ होता है ना, ज़्यादा बड़ा नहीं होता है, तो इसलिए हम उसको मिलीमीटर में हम लोग ले रहे हैं, ठीक है। मिलीमीटर या सेंटीमीटर या इंचेस में उसको नापोगे क्योंकि ये सब छोटा यूनिट है, ठीक है। और मीटर लोगे तो मीटर के लिए थोड़ा सा बड़ा जाओगे, और किलोमीटर लोगे तो मतलब कि दो शहर का बीच का किलोमीटर हम लोग उतना लंबा चीज़ का हम लोग नापते हैं, ठीक है। छोटा चीज़ नापना है, जैसे आपका बुक को नापना है, पेंसिल को नापना है, तो उसके लिए आपको वो सब का चीज़ का ज़रूरत नहीं है, किलोमीटर का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप मीटर, सेंटीमीटर और मिलीमीटर का यूज़ करके आप इसको कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे देखो ये क्यूबॉइड है, ठीक ना, ये आपका दिया हुआ है, यहाँ इसको लेंथ इधर है, विथ इसका चौड़ाई है, अब इसका हाइट है। तो यहाँ पे आराम से आप अपना स्केल को प्लेस करके देखोगे कि यहाँ से यहाँ तक कितना सेंटीमीटर है, ठीक है। इस तरह से स्केल रहता है आपका, इस तरह से दिया हुआ है, जीरो से स्टार्ट होता है, जीरो से ही लेना है और पंद्रह सेंटीमीटर तक आपका स्केल होता है ना, सब स्टार्टिंग वाला, तो ये पंद्रह सेंटीमीटर तक दिया हुआ रहेगा। तो इतना बड़ा कोई चीज़ है आपका पेंसिल तो लगभग पंद्रह सेंटीमीटर तक ही होता है, अगर उससे ज़्यादा होगा तो दो बार कर लेना, हो जाएगा मेज़र, ठीक है।
यहाँ देखिए वी यूज़ मेजरिंग टैप, हम लोग मेजरिंग टैप भी यूज़ करते हैं, टैप वगैरह यूज़ करते हैं ना कोई भी चीज़ को, जैसे कि आपका रूम वगैरह, आपके घर का रूम है तो लार्जर है, बड़ा है, तो उसलिए हम लोग मेजरिंग टैप यूज़ करते हैं। और यह लंबा अगर पीस ऑफ क्लोथ्स है, जैसे क्लोथ कपड़ा वगैरह लेने जाते हो तो वहाँ पे आपको लंबा कपड़ा लेना है बहुत, जैसे कि आपको शर्ट पैंट दोनों बनवाना है एक ही एक ही कपड़ा में, तो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, तो उसके लिए आपको वही चीज़ का ज़रूरत पड़ता है, मीटर या फीट का ज़रूरत पड़ता है, ठीक है। फीट वगैरह, फीट मीटर हो गया, फीट हो गया, ये सब सब यूनिट है। Kilometre is the bigger unit measuring very long length. देखो किलोमीटर बड़ा यूनिट होता है, ठीक है, जो कि बहुत लंबा लेंथ के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। जैसे कि एक सिटी से दूसरे सिटी, रांची टू पटना आपको जाना है तो वहाँ किलोमीटर का यूज़ करना होगा हमको नापने के लिए, ठीक है। बोला रहता है ना कि रांची से पटना जाने के लिए आपका 200 किलोमीटर है, इस तरह से है ना, तो ये किलोमीटर में लेते हैं क्योंकि बड़ा यूनिट है। It is also use to measure the distance between two object that are far apart. ये भी यूज़ किया जाता है, ऐसा नहीं कि दो सिटीज़ के बीच में ही हम लोग यूज़ करेंगे। जैसे कि आपका घर से आपका स्कूल का दूरी है ना, बस से जाते हो तो दूर रहता है, 2-3 किलोमीटर 4 किलोमीटर रहता है इस तरह से, तो उस टाइम भी हम लोग किलोमीटर का ही यूज़ करेंगे। देखिए रूलर है, स्केल है और ये मेजरिंग टैप है। जैसे घर में आप लोग घर वगैरह बनता है तो मेजरिंग टैप का ज़्यादातर लोग यूज़ करते हैं। यहाँ पे दिया है you can use measuring tape to your measure your height. आप लोग मेजरिंग टैप को यूज़ कर सकते हो हाइट को अपना मेज़र करने के लिए, आप कितने लंबे हो। अब यहाँ पे दिया हुआ है 100 मिलीमीटर, जिसको हम लोग एम एम से डिनोट करते हैं, डबल एम से, इस छोटा डबल एम से। ये एक सौ मिलीमीटर में एक सेंटीमीटर होता है, ठीक है। 100 सेंटीमीटर में एक मीटर होता है, 100 सेंटीमीटर इक्वल टू एक मीटर। एक इंच में अढ़ाई, two point five four centimetre होता है। सोचो एक इंच में two point five four centimetre होते हैं। और देखो two point five four point के बाद वाला को हम लोग 54 इसको नहीं बोलेंगे, ठीक ना, इसको हम लोग 54 पढ़ते हैं, ओके। ये 54 नहीं रहता है। 1000 मीटर में एक किलोमीटर होता है, इसलिए ये किलोमीटर बड़ा यूनिट होता है हमारा, ओके। तो आई होप कि आपको समझ में आ रहा होगा अच्छे से। यहाँ पे देखिए ये फिजिकल बैलेंस है आपका, ये स्प्रिंग बैलेंस है, ठीक है, फिजिकल बैलेंस और digital balance is use to measure how heavy. ये, ये वाला जो हम लोग कोई भी ऑब्जेक्ट को कितना भारी है उस चीज़ को नापने के लिए इसको हम लोग यूज़ करते हैं, करते हैं ना। हम लोग मिलीग्राम यूज़ करते हैं, ग्राम यूज़ करते हैं, किलोग्राम यूज़ करते हैं, या कोई भी ऑब्जेक्ट कितना भारी है कितना हल्का है इस चीज़ को नापने के लिए हम लोग किलोग्राम, मिलीग्राम और ग्राम का यूज़ करते हैं, ठीक है। अगर कोई भी ऑब्जेक्ट ज़्यादा भारी है तो उसको हम लोग किलोग्राम में लेंगे, अगर लाइटर ऑब्जेक्ट है तो उसको हम लोग ग्राम या मिलीग्राम में हम लोग नापते हैं, ठीक है। सोना लेने जाते हो आप लोग तो सोना आप लोग किलोग्राम में लेगे तो बहुत पैसा पैसा लग जाएगा ना, इसलिए उसको हम लोग किस चीज़ में नापते हैं, ग्राम में लेते हैं। देखो एक हज़ार मिलीग्राम इक्वल टू एक हज़ार एम जी इक्वल टू एक ग्राम होता है, ठीक है। एक हज़ार एम जी इक्वल टू एक ग्राम होगा और सौ ग्राम, एक हज़ार ग्राम इक्वल टू एक किलोग्राम होगा, ठीक है।
क्लियर है यहाँ तक? नेक्स्ट देखिए, ये कैपेसिटी का आपको दिखाया गया है यहाँ पे। हम लोग कोई भी चीज़ को, जैसे पानी, लिक्विड चीज़, जैसे पानी हो गया, दूध हो गया, ऑयल हो गया, ठीक है, पेट्रोल हो गया, ये सब चीज़ हम लोग लीटर में नापते हैं। पेट्रोल लेने जाते हो तो क्या बोलते हैं कि एक किलो पेट्रोल दीजिए भैया, ऐसा बोलते हो क्या? नहीं ना, वो सब हम लोग बोलते हैं कि एक लीटर दीजिए, हाफ लीटर दीजिए। या दूध आप लोग लेते हो, दूध लेते टाइम आप लोग बोल देते हो ना कि एक के जी दूध दीजिए, लेकिन के जी हम लोग उसमें नहीं यूज़ करेंगे। क्यों? क्योंकि वो लिक्विड चीज़ है, लिक्विड को हम लोग लीटर में नापते हैं। आज के बाद ऐसा नहीं बोलना, okay. They are generally measure in the unit such as, अब इसको हम लोग किस चीज़ में मेज़र करते हैं? लीटर में, मिलीलीटर में, ठीक है। जैसे कि बड़ा क्वांटिटी, जैसे ज़्यादा दूध है तो उसको हम लोग किलो लीटर में नापते हैं, ठीक है, किलो लीटर में, ओके। किलो लीटर हो गया सबसे ज़्यादा बड़ा यूनिट हो गया हमारा, किलो लीटर हो गया, ठीक है। उसके बाद लीटर हो गया, उसके बाद मिली लीटर हो गया हमारा, ठीक है बात। यहाँ पे देखिए मिली लीटर एक हज़ार मिली लीटर इक्वल टू एक लीटर, अब एक हज़ार लीटर इक्वल टू एक किलो लीटर होता है, ठीक है। जैसे कि आपके घर का टंकी वगैरह हो गया, वो सब ऊपर में छत पे रहता है ना, वो सब हमारा किलो लीटर में हो जाता है। यहाँ पे देखो ये एक लीटर का है, पाँच सौ एम एल, मतलब कि हाफ, हाफ लीटर, ये आपका अढ़ाई सौ एम एल होगा। ओके डियर, तो आई होप कि आपको सारा समझ में आ गया होगा। अगर कहीं भी कोई कन्फ्यूज़न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं कमेंट में, ठीक है, और हम आपको बताएंगे। और किसी तरह और भी कोई चैप्टर पढ़ना है तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में कीजिए, आपको हम बताएंगे। Bye, take care.